हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके की तथा इससे संबंधित जितने भी फैक्ट बन सकते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो हम उनको पूरा डिस्कस करेंगे। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और आज ये हमारी सीरीज का ग्यारहवां वीडियो है। अगर आप दस तक वीडियो नहीं देखे हैं, टेंथ तक वीडियो नहीं देखे हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो बात करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो शब्द काला सोना किसके लिए प्रयुक्त होता है? ऑप्शन दिया गया है कोयला, ग्रेफाइट, पेट्रोलियम, कार्बन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पेट्रोलियम। आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि कोयला में कंफ्यूज नहीं होना है, इसका सही आंसर हो जाता है पेट्रोलियम। तो कार्बन हीरे हीरे का अपर रूप होता है। इसके बाद बात करें ग्रेफाइट, तो ग्रेफाइट का यूज स्नेहक के रूप में किया जाता है। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है या कुचालक? तो ग्रेफाइट सुचालक होता है, कंडक्टर होता है। और ग्रेफाइट का उपयोग किसके लिए किया जाता है? लुब्रिकेंट के रूप में, स्नेहक के रूप में। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है यूनेस्को के अनुसार विश्व विरासत स्थलों में एक है। तो आपको बताना है उज्जैन में केदारनाथ मंदिर, भोजपुर, मांडू में जहाज महल, खजुराहो स्मारक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा खजुराहो स्मारक। जो खजुराहो स्मारक है वहां पे क्या स्थित है? तो एक यहां से क्वेश्चन बनता है कि कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है कि कंदरिया महादेव स्थित मंदिर खजुराहो में स्थित है। और यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि खजुराहो का निर्माण, मतलब खजुराहो मंदिरों का निर्माण किन शासकों ने कराया था? तो आपको याद रखना है कि चंदेला वंश, चंदेल वंश के शासकों ने कराया था। इसके बाद बात कर ले, अगर मांडू से क्वेश्चन पूछा जाता है कि मांडू कहाँ स्थित है, तो मांडू में जहाज महल स्थित है और तथा मांडू हो जाएगा मध्य प्रदेश के धार जिले में। तो आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश के धार जिले में मांडू स्थित है। और मांडू को किस नाम से जाना जाता है? तो सिटी ऑफ जॉयस के नाम से जाना जाता है। तो आपको यहां से इतना याद रखना है। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, भारत में मनाया गया सबसे बड़ा कोलकाता क्ला, क्लास विनाशकारी जहाज है। INS Kolkata, INS Vikrant, INS Vikramaditya, INS Chennai. तो इसका सही आंसर हो जाएगा आईएनएस चेन्नई। तो आपको आईएनएस चेन्नई से याद रखना है, जो कि एक विमान वाहक वाहक पोत होते हैं। और आईएनएस विक्रमादित्य भी एक विमान वाहक पोत है जो कि रूस की सहायता से स्टेब्लिश किया गया है। तो इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? उस्ताद बिस्मिल्लाह खान इनमें से संबंधित हैं। तो आपको बताना है, यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सितार, शहनाई, तबला, सरोज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उस्ताद बिस्मिल्लाह खान शहनाई से संबंधित है।
तो बात करें अगर इंपॉर्टेंट शहनाई वादक की बात कर लेते हैं कि शहनाई कौन-कौन बजाता है, तो देख लीजिए आप एक एक करके, जो कि आपके एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं शहनाई से। तो शहनाई से आपके एग्जाम में फर्स्ट पूछा जाता है बिस्मिल्लाह खान, तो बिस्मिल्लाह खान अपन देख चुके हैं शहनाई से संबंधित है। इसके बाद पूछा जाता है क्वेश्चन नंबर दो में दया शंकर जगन्नाथ, तो दया शंकर जगन्नाथ दे दे या तो दया शंकर जगन्नाथ दे दे, आपको याद रखना है। इसके बाद पूछा जाता है हुसैन अहमद खां, तो हुसैन अहमद खां भी शहनाई वादक से संबंधित हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं कि बांसुरी वादक में कौन-कौन इंपॉर्टेंट है, तो ये बांसुरी दिया गया है, तो बांसुरी वादक की बात करें तो इंपॉर्टेंट बांसुरी वादक देख लेते हैं, आप इसके लिए ट्रिक देख लीजिए। एन टी भी का पहरा, तो ट्रिक क्या हो जाएगा, N T भी, एन टी भी का पहरा। तो आपको ये ट्रिक से जितने भी बांसुरी वादक हैं वो पूरे याद हो जाएंगे। एन से हो जाएगा एल नीना, तो आपको एन से याद रखना है, एन नीना हो जाएगा, एन से एन नीना, यहां से आप देख लीजिए। इसके बाद टी से हो जाएगा टी आर महालिंगम, तो टी आर महालिंगम हो जाएगा टी से। भी से हो जाएगा, भी से हो जाएगा भी कुश, कुशमणि, तो भी कुशमणि हो जाएगा भी से। हरिप्रसाद चौरसिया, हरिप्रसाद चौरसिया, इसके बाद हो जाएगा हा से हरिप्रसाद चौरसिया और रा से हो जाएगा राजेंद्र प्रसन्न। तो आपको यहां से इतना क्वेश्चन याद रखना है। इसके बाद देख लेते हैं इंपॉर्टेंट सितार वादक कौन कौन से हैं, तो सितार वादक जो कि ऑप्शन में दिया गया है, तो ट्रिक याद रखना है वंदे उमा निस निस विखंडित, तो वंदे उमा निशा विखंडित, आपको ये निशा कर लीजिए तो ज्यादा सरल हो जाएगा। तो वंदे उमा निशा विखंडित, वंदे उमा निशा विखंडित, तो यहां से अपन देखेंगे कि क्या क्या बन सकता है। वंदे से बन जाएगा वंदे हसन, व से हो जाएगा वंदे हसन, और उमा से हो जाएगा, उमा से हो जाएगा उमा शंकर, नी से हो जाएगा निखिल शर्मा, और सा से हो जाएगा शाहिद परवेज, और पंडित वी से हो जाएगा विलायत खान, और पंडित से हो जाएगा पंडित रविशंकर। इसके बाद बात करें कि इंपॉर्टेंट तबला वादक से क्या क्या क्वेश्चन बनता है, तो तबला वादक से आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि जाकिर हुसैन का संबंध किससे है, तो जाकिर हुसैन का संबंध हो जाता है तबला वादक से। और जाकिर हुसैन के फादर कौन हैं, तो जाकिर हुसैन के फादर हो जाएंगे अल्लाह रक्खा खां। तो इनके पिताजी से भी क्वेश्चन बनता है, ये भी किससे संबंधित है, तबला वादक से संबंधित है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है सरोद, तो सरोद से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमजद अली खान किससे संबंधित हैं, तो अमजद अली खान जो कि ग्वालियर घराने से हैं वो सरोद वादन से संबंधित है। तो आपको यहाँ से इतना याद रखना है। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, 2017 में भारत की अड़सठवीं गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि कौन थे? Barack Obama, Obama, Shinzo Abe, Sheikh Mohammed bin Salman, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. तो आपसे अभी लेटेस्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप देख लीजिए शेख मोहम्मद बिन जैन अली नहयान। और 2019 में बात करें कि 2019 में कौन था, तो 2019 में हो जाएगा, आप करें कमेंट बॉक्स में मैसेज करिए कि कौन थे 2019 में। तो 2019 में आए थे सिरिल रामाफोसा। तो सिरिल रामाफोसा जो कि साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट है, तो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा 2019 में मुख्य अतिथि थे। और अगर 2020 में आपसे पूछा जाए कि 2020 में मुख्य अतिथि कौन थे, तो 2020 में हो जाएंगे राष्ट्रपति जायर बोल्सनारो। तो आपको याद रखना है कि जायर बोल्सनारो 2020 में थे, जो कि कहाँ के थे, तो ब्राजील के थे। तो ब्राजील की राजधानी क्या हो जाएगी, ब्राजीलिया हो जाएगी। और अगर बात करें कि सिरिल रामफोसा साउथ अफ्रीका थे, साउथ अफ्रीका की राजधानी तीन होती है, जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो साउथ अफ्रीका की राजधानी क्या क्या हो जाती है, केप टाउन, प्रिटोरिया और ब्लामफोंटेन। तो ब्लामफोंटेन। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, भारत का चौदहवां राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया? तो भारत का फोर्टीन्थ राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया? प्रणब मुखर्जी, एम वेंकैया नायडू, रामनाथ कोविंद, मीरा कुमार। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रामनाथ कोविंद। तो आपको यहां से याद रखना है कि रामनाथ कोविंद। अपन बात कर लेते हैं कि इंपॉर्टेंट राष्ट्रपति से क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है। तो राष्ट्रपति से क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो प्रथम राष्ट्रपति कौन हो जाएंगे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और सेकंड हो जाएंगे, सेकंड हो जाएंगे सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो आपको याद रखना है कि सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और अगर पूछा जाए कि भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति कौन से, तो ग्यारहवें राष्ट्रपति हो जाएंगे एपीजे अब्दुल कलाम साहब। इसके बाद बारह पूछा जाता है तो भारत की, भारत की बारहवीं राष्ट्रपति या तो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति, तो ये हो जाएंगी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। और चौदहवें राष्ट्रपति की बात करें तो चौदहवें राष्ट्रपति कौन हो जाएंगे? रामनाथ कोविंद। एम वेंकैया नायडू से बात करें तो वेंकैया नायडू अभी भारत के उपराष्ट्रपति हैं, जो कि उपराष्ट्रपति होता है जो वो राज्यसभा का स्पीकर होता है। तो आपको यहां से ये याद रखना है। मीरा कुमार, तो मीरा कुमार जो थी भारत की प्रथम लोकसभा स्पीकर, तो भारत की पहली महिला लोकसभा, सॉरी भारत की पहली महिला लोकसभा स्पीकर से क्वेश्चन पूछा जाए तो भारत की पहली महिला लोकसभा स्पीकर हो जाएगी मीरा कुमार, अध्यक्ष, स्पीकर को अध्यक्ष कहते हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो आपको बताना है रविंद्रनाथ टैगोर, सीवी रमन, अमर्त्य सेन, कैलाश सत्यार्थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। तो रविंद्रनाथ टैगोर को किसके लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो 1913 में दिया गया था, जो कि इनकी कृति थी गीतांजलि। तो गीतांजलि के लिए इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इसके बाद बात कर ले कि सीवी रमन को कब नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो सीवी रमन को रमन प्रभाव के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था, जो कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट। तो आपको याद रखना है कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट के लिए 1930 में तो फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार दिया गया था सीवी रमन को, जो कि भारतीय थे, भारत नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम वैज्ञानिक थे। इसके बाद बात कर लें कि अमर्त्य सेन को कब नोबेल प्राइज दिया गया था? तो उन्नीस सौ अंठानवे में इकोनॉमिक्स का फर्स्ट नोबेल प्राइज दिया गया था, जो कि भारतीय हैं। और 2019 में दिए, भी दिए गए हैं भारतीय को अभिजीत बनर्जी को। इसके बाद कैलाश सत्यार्थी, तो कैलाश सत्यार्थी को बचपन बचाओ आंदोलन के लिए 2014 में दिया गया था, तो 2014 में दिया गया था। इनके साथ किसको दिया गया था? तो मलाला यूसुफजई, तो मलाला यूसुफजई जो कि पाकिस्तान से हैं, उनको भी दिया गया था 2014 में। तो देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली पानी के नीचे की सुरंग कौन सी है? तो आपको बताना है कि कौन सी है। चेन्नई, विशाखापत्तनम, नवी मुंबई, मुंबई, कोलकाता, इलाहाबाद, लखनऊ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देख लीजिए, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हा कोलकाता। तो हावड़ा कोलकाता इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर अपन इंपॉर्टेंट सुरंग से बात कर ले कि सुरंग से क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तो सुरंग से क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत की सबसे बड़ी रेल सुरंग कौन है? तो भारत की सबसे बड़ी रेल, रेल सुरंग हो जाएगी पीर पंजाल रेल सुरंग, जो कि बनिहाल दर्रे पर बनाया गया है, जो कि जिसकी लंबाई कितनी हो जाएगी ग्यारह दशमलव two one two one five kilometre. इसके बाद पूछा जाता है कि भारत की सबसे बड़ी रोल रेल रोड ब्रिज या ब्रिज कौन सी है? तो ब्रिज हो जाएगी बोंगीबील, सबसे लंबी ब्रिज हो जाएगी। तो आपको याद रखना है कि बोंगीबील हो जाएगी। इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था शब्द एसेज किससे संबंधित है? ऑप्शन दिया गया है क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, तैराकी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्रिकेट से। तो खेलों से संबंधित शब्द आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्रिकेट। अगर आप अपन इंपॉर्टेंट शब्द की बात करें तो शब्द से क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है? तो हॉकी से क्वेश्चन पूछा जाता है कि पेनाल्टी किससे संबंधित है? तो आपको बताना है कि पेनाल्टी किससे संबंधित है, तो पेनाल्टी हो जाएगी हॉकी से। इसके बाद पूछा जाता है कॉर्नर, स्टिक ऑफ और ड्रिबल्स। तो ड्रिबल्स आपको इतना शब्द याद रखना है हॉकी से। इसके बाद बात करें कि फुटबॉल से क्या पूछा जाता है, तो डूरंड कप किससे संबंधित होता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, तो डूरंड कप से क्वेश्चन बनता है।
तैराकी से क्वेश्चन पूछा जाता है बटरफ्लाई, तो बटरफ्लाई शब्द किससे संबंधित होता है? तो बटरफ्लाई शब्द तैराकी से संबंधित होता है। शब्द ड्यूस पूछा जाएगा अगर, शब्द ड्यूस किससे संबंधित होता है? तो शब्द ड्यूस हो जाएगा बैडमिंटन से संबंधित। तो देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है? शारीरिक प्रशिक्षक, खिलाड़ी, क्रीड़ा प्रशासक, कोच। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोच। तो कोच को दिया जाता है विश्वामित्र पुरस्कार। और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा होता है? तो विक्रमादित्य अवार्ड। इसके बाद बात तो thank you दोस्त के लिए कल मतलब कल के वीडियो में डिस्कस किया था कि इंपॉर्टेंट खेल से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं तथा कौन-कौन सा खेल रत्न किसको दिया गया है, तो आप कल वाला वीडियो देख लीजिए, आपका क्लियर हो जाएगा। तो thank you दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। जय हिंद।